दोस्तों, आज हम ITI student के लिए सबसे बेस्ट बुक के बारे में बात करेंगे कि उनके लिए कौन सी बुक सबसे अच्छी रहती हैं। तो आज हम जिस बुक के बारे में बात कर रहे हैं वह बेसिक Electrical engineering की है और इसमें सभी सेमेस्टर वाइज टॉपिक दिए गए हैं और बिल्कुल इजी लैंग्वेज में। और इसके जो ऑथर हैं वो एम एल अलवानी हैं और इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। तो इसमें हम जो सिलेबस दिया गया है वो एकदम इजी लेवल पर दिया गया है और इसमें हम जो भी पढ़ते हैं बिल्कुल इजी होता है। तो इसके टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जैसा कि इसमें आपको ये बेसिक Electrical engineering के दिया गया है, थियोरेटिकल क्वेश्चन आंसर हैं इसमें और ये सारे टॉपिक दिए गए हैं सेमेस्टर वाइज। और अब इसके सिलेबस के बारे में बात करेंगे तो ये फर्स्ट ईयर का सिलेबस है ट्रेड थ्योरी, और इसमें लगभग सारे टॉपिक एकदम फुल्ली एक्सप्लेन किए गए हैं। तो आप इस बुक से पढ़ सकते हैं। ये दोनों Hindi और English दोनों में उपलब्ध होती हैं। आपको जैसा भी वर्जन पसंद हो वैसा वर्जन आप ख़रीद सकते हैं मार्केट से, और ऑनलाइन भी आपको उपलब्ध है। यह पूरा फर्स्ट ईयर का सिलेबस यहाँ ख़त्म हो जाता है और इसके बाद यहाँ से सेकंड ईयर का जो सिलेबस है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। और इसमें न्यूमेरिकल पार्ट भी बहुत अच्छे से समझाया गया है। अगर किसी भी तरह का हमें न्यूमेरिकल पार्ट में कोई प्रॉब्लम है तो इजीली इसमें एक्सप्लेन किया गया है और ए टू जेड सारी चीज़ें इसमें अच्छे तरह से बताई गई हैं। और फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस है उसमें सारे टॉपिक इसमें ऐड किए गए हैं और हर एक टॉपिक को डिटेल में बताया गया है। तो ये बुक आपके लिए बहुत अच्छी होगी, उम्मीद है ये बुक आप ख़रीदेंगे और इससे पढ़ेंगे। ये सेकंड ईयर का सिलेबस है, इसमें सारे हैं, AC, DC, transformer, Motors सभी हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट भी अच्छे से समझाया गया है। ये सारी हमारी जो भी Electrical की एसआई यूनिट हैं और उनके जो मात्रक हैं वो सारे दिए दिए गए हैं। तो ये बुक आपके लिए बहुत अच्छी होगी, ऐसी उम्मीद है। ये बुक मैं खुद पढ़ता हूँ क्योंकि इसमें जो इसकी जो लैंग्वेज है वो एकदम इजी है और सारे टॉपिक को अच्छे से कवर किया है। देखो इसमें जो हमारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं आईटीआई में, उसके टॉपिक को भी अच्छे से क्लियरली समझाया गया है और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आंसर होते हैं उनको भी अच्छे से बताया गया है। तो आप ये बुक ख़रीदिए, पढ़िए और किसी भी तरह का कुछ डाउट हो तो मेरे से ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए।
और इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ में थियोरेटिकल क्वेश्चन को भी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। अगर आपको English में समझ में नहीं आता है तो आप इसका Hindi वर्जन ले सकते हैं। Hindi वर्जन में सेम टॉपिक है और सेम मैटर है, बस लैंग्वेज चेंज है, बाकी सेम टू सेम है जो भी है इसका। और इसमें सारे टॉपिक अच्छी तरह से समझाए गए हैं। Thank you. अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट ये टॉपिक भी अच्छे तरह से इसको कवर किया गया है। उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।